बन करके आए, पूरे कंट्री में सीट नहीं मिली, वो अलग चीज़ है, लेकिन थर्ड लार्जेस्ट पार्टी थे वोट शेयर में। और उसके बाद 2019 में भी हमारी सबसे नंबर थ्री की थर्ड लार्जेस्ट पार्टी के रूप में हम फिर से उभरे। और हमारा वोट शेयर आप देख लीजिए, वोट शेयर घटा नहीं, वोट नंबर नहीं घटा, वोट नंबर हर साल बढ़ा है। और ये इसलिए बढ़ा है क्योंकि बहुत कोशिश कर ली।
बढ़ कहाँ रहा है सर? 22 से 27 से 22, 22 से 19, तो गिर रहा है ग्राफ।
देखिए, ये तो आप अब वोटर्स देखिए, वोटर्स बढ़ते हैं, वोट वोट फर्जी वोटों की भी प्रक्रिया शुरू हो गई है। अब वोट्स बढ़ते हैं तो वोट परसेंटेज उसी हिसाब से प्रोपोर्शन से घटता है। लेकिन आप नंबर ऑफ वोट्स देख लीजिए, अगर जो हमारे साथ हमारे साथ ठीक है आपकी आप, लेकिन हमारी हमारे साथ में जो दलित समाज का वोट है और यंगस्टर्स हैं, वो इतनी तेज़ी से जुड़ रहे हैं, बहुत तेज़ी से पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं पूरी कंट्री में जुड़ रहे हैं।
सो आबादी भी तो बढ़ रही है ना, तो उससे क्या मतलब है? वोट की संख्या बढ़ने से नहीं, आप परसेंटेज ऑफ वोट देखिए ना।
और यंगस्टर्स ने आगे कमान संभाली है कि हम बहुजन समाज पार्टी की हमारी जो मुखिया, जिन्होंने जीवन भर हमारे लिए लड़ाई और हमारे लिए पूरा जीवन अपना कुर्बान कर रखा है, जिन्होंने राज्यसभा की अपनी सीट भारतीय जनता पार्टी वालों ने उनको बोलने नहीं दिया था सहारनपुर के कांड में, जब बोलने नहीं दिया तो उन्होंने एक सेकंड नहीं लिया, उन्होंने अपनी बात कहकर राज्यसभा की सीट को उन्होंने छोड़ने का काम किया। और जबकि उनका अभी बहुत बड़ा समय बचा हुआ था, छोड़ के इनके लिए बाहर निकल आई थी।
नहीं तो अगर युवा दलित भी आपके साथ अभी भी उतने ही आकर्षित हैं जितने कि पहले थे, तो फिर चंद्रशेखर आजाद रावण जैसे लोग क्यों खड़े हो रहे हैं?
ये लोग तो देखिए, कोई कोई किसी को खड़ा कर देता है, कोई ये पार्टियां जो विरोधी पार्टियां हैं ना, वो तो इस तरह के लोगों को लेकर के आने का काम करेंगी और करती रही, हमेशा से करती रही, कितने आए कितने गए। लेकिन बहुजन समाज पार्टी के साथ में जो जुड़े हैं वो अडिग हैं और अडिग रहेंगे। उनको जितना भी कोई हिलाने डुलाना चाहे, उनकी झोपड़ी में जाएं, झोपड़ी में वो खिचड़ी खा लें या खाना अपना साथ लेके जाके खाएं। लेकिन आपको ये भी किस्सा मालूम होगा, मीडिया के लोगों ने दिखाया था कि झोपड़ी में गए खाना खाने, एक बड़ी पार्टी के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं और हम नाम नहीं लेंगे, और जब बाहर निकले तो उन्होंने
देखिए, आप विपक्ष की राजनीति करना चाहते हैं, नाम लेने से आप डरते हैं, नाम नहीं लेंगे।
नहीं नहीं, मैं आपको सिर्फ ठीक है, मैं मैं आपको सिर्फ ये कहता हूँ, जब वो अंदर ले गए, बोले कि मुझे अंदर भी तो ले चलो, तो अंदर ले गए तो उन्होंने कहा अरे ये क्या है, उन्होंने कहा ये तो बहन जी की फ़ोटो है, और तो बोले ये लगाएं आप, तो हम हमारे साथ में होना चाहिए।
अरे आप विपक्ष के नेता हैं, नाम लेके बोलिए, इसमें क्यों डर रहे हैं?
बोले देखिए वोट तो हम इन्हीं को देंगे, आप बड़े अच्छे हैं, आप हमारे घर में आए, आपने खाना खाया खिलाया, वोट हम इन्हीं को देंगे। आप देखिए फ़र्क कितना है इन लोगों में और माननीय बहन जी की सोच में। माननीय बहन जी झोपड़ियों में नहीं जाती हैं, ये लोग झोपड़ियों में दिखाने के लिए जाते हैं। माननीय बहन जी झोपड़ियों में जो लोग रह रहे हैं उनको झोपड़ी से बाहर निकाल करके और उनको पक्के मकानों में ले जाती हैं। उन्होंने बीस लाख बीस लाख पक्के मकान दो दो कमरे के बनाए मुफ्त, इस सरकार की तरह नहीं, उन्होंने नकल करी थी, कोशिश की थी कन्याधन की और चीज़ों की, पढ़ाई लिखाई जो उस दौरान में चल रहा था, लेकिन नकल भी ऐसी करी कि कहा कि आपको इतना पैसा देना सब्सिडी में, लेकिन वहाँ मुफ्त में और 20 लाख लोगों को झोपड़ियों से निकाल करके माननीय बहन जी ने मकान में डालने का काम किया।
अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, सच बताइए, क्या आपको लगता है कि 2019 का जो चुनाव था वो एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी थी? अगर उसी तरह का एसपी बीएसपी का टाई अप 2022 के विधानसभा चुनाव में होता तो शायद विपक्ष का प्रदर्शन बेहतर होता। उस वक्त मोदी जी की जो लहर थी उसमें बहन जी और अखिलेश यादव का जो अलायंस था वो बह गया।
देखिए, बहुजन समाज पार्टी अब किसी के साथ में अलायंस नहीं करने वाली है।
क्यों नहीं?
बहुजन समाज पार्टी के जो हमारे लोग हैं, समर्थक हैं, और उनका ये मानना है कि जब ये ये भी उत्पीड़न करते हैं, वो भी उत्पीड़न करते हैं, हमारा मान सम्मान स्वाभिमान जो है इसको ताक में लगाने का काम करते हैं। जिस तरीके से आज दलित समाज के साथ में हो रहा, जिस तरह से आप लोगों को भी बाहर खदेड़ दिया गया था इसी सरकार में, हाथरस में, जब लड़की का, एक लड़की का रेप होने के बाद उसकी बॉडी को मांग रहे थे घर वाले, उसको नहीं दिया गया और रात के दो बजे लखनऊ से निर्देश हुआ कि नहीं, इसको पेट्रोल डाल के।